Hello friends, में हूँ फरा , आपका सौगत करती हूँ चट पटा सफर में आए आज हम बनाएंगे चट पटा सफर में पीजा बेस , देखिये आज हम पीजा बेस बनाने के लिए हमें क्या क्या चीजों के जौरत होगी पीजा वेस के लिए हमें चाहिए मेदा, सूजी, नमक, बेकिंग पाउडर, शकर, बेकिंग सोडा, ड्राइ यीस्ट और गुनगुना पानी ये देखे हमने मेदा लिया है उसके अंदर हम ये तीन से चार चमच सूजी मिलाएंगी ये हमने ड्राइ येस्ट बहुता, कम से कम 2 चमच DRY YEST उसको हमने पानी में भिखाने की जरूत नहीं होती है वह अपन आप में वह होती है ये देखे हमने बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा मिलाया है, अब ये एक चमच हम नमक मिलाएंग भायाएंगे उसके अंदर और अब हम इसके अंदर देखिए हम न मोहुं के लिए ओयल मिक्स करेंगे, तरह को को Ol Season Mike नश कर लिए हैं पाई है, तरह से अज हम इसके अनदर हम उसके नीज मिक्स कितने,ंगो नीजे हैं तरह से अज़को बाहर देखिए हम आद मिक्स करेंगे और हमसी फालो थीव जी मोटते बिल्कुल क्याना थे पुखे सल lass when a fish अदुल हमारी महें तमेरा धाला दैने जाने मानने के लुझते तम तत्रशा में एक्धार समय कहीं कि हमारे हाथ में बिल्कुल भी ना लगे देखिए इस तरह से हम इसको अच्छा से mix करके पूरा आटा गुन लेंगे अब इससे ओएल से हम उपर से है अब कि इसको बात लिया है अब हम इसके दो गोल लुए बना लेंगे जिस तरह से हम रोटी की योे बनाते हैं इसे इस तरह से रोकाए ब्लोय की बड़े रोका जो है सुखा मेदा हम इसके ऊपर मेदा चीटते जाएंगे आटे की तरह ताकि यह हमारे बेड़न चिकले पर चिपके नहीं देखिए हमारा इस तरह से रोल तयार है अब हम फॉग लेंगे काटा जिससे हम नूडल से वगिरा काते हैं उसकी हेल्प से हम क्या करेंगे इस पर चीट चीट करेंगे तक कि यह बिल्कुल बजार जैसा तयार होगा हमारा पीज़वेस आप देखिएगा यह देखिए बिल्कुल रोटी की तरह फूले ना यह फ्लफी तो बने पर एकदम फूले ना बिल्कुल ऐसा रोटी फूल जाती किसा नहीं फूले इसके लिए हम इस हम जहीं रहे हैं आपको भी गोलबर्धन ले सकते हैं और उसके आश-पस क्याकरदे हैं हम जूरी की मदद से जूरी को हम ts, कुछ कटकर देंगे तक कि जो की एक्स्ट्रा आटा है उनन Nay जो बिलीवी ही एक्स्ट्रा वो निकल जाए जो शेप में नहीं है ये देखिए इस तरह से यह हमारा बिल्कुल बजार जैसा पीजा बेस तयार हो चुका है आप हम इसको बैक करेंगे हम इसको आज बिल्कुल रोटी का तवा जो जर्मन का तवा नॉर्मली हर गरों में पाया जाता है जिस पर रोटी बनती है हम आज उस पर आपको बेक करके बताएंगे देखिए इस तरह से हम ने उसको थोड़ा सा ओइल से ग्रीज करके प्रीहिट करके रखाता तवे को पहले से गरम कर लिया था अब हमने एक तरफ से रख दिया है उसको शेक निया और उपर से धकन देखिए इस तरह से जल्दी और थोड़ी से धीमिया आज पर आपको इसको बेक करना तेज आज पर नहीं फिर हम एक तरफ से पलट देंगे एक तरफ से दो मिनिट के लिए रखेंगे और फिर पलट देंगे उसको हम देखिए हलका से यह उपर से भी सुख चुका है अब ह अचिछ को दो मảngच से बनाईर आप बना लिजी एकटा और कम से कम आ अप इसको टक हम टोरुकरा यूज तक के पूरा युज कर सकते हैं देखिए यह हमारा पुरा पीज़ा पेज तयार है इसी तरह से हम दूसरा फीज़ज बैज भी से लेंगे त यऊ व ल का रूपर और ह अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना बूले हैं थैंक यू और बेल अलकन भी दबाना बिलकुल ना बूले हैं